क्या आपके पास भी Canon R8 camera है और आपको OverHeating का इशू इस कैमरे में नोटिस हुआ है? तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को कर लें subscribe और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। तो मैंने रिसेंटली खरीदा था Canon R8 mirrorless camera और जब मैंने इस कैमरे को खरीदा था मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था क्योंकि इस कैमरे की काफ़ी मैंने तारीफ सुनी थी। यूट्यूबर्स ने इतनी वीडियोस बनाई है इस कैमरा के ऊपर कि इसकी इमेज क्वालिटी और इसकी वीडियो क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन है। इस कैमरे की बॉडी की अगर मैं प्राइस की बात करूं तो उसकी कीमत है लगभग एक लाख तीस हज़ार, जो कि काफ़ी एक्सपेंसिव ये कैमरा है। इस कैमरे में आप 4K में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, वो भी 60 फ्रेम पर सेकंड तक। तो इसलिए ये काफ़ी अच्छा कैमरा बन जाता है क्योंकि जो बाकी कैमरा है इस प्राइस सेगमेंट में मार्केट में, उसमें आप 4K में रिकॉर्डिंग तो कर सकते हो, लेकिन 60 फ्रेम पर सेकंड में जब आप करोगे तो वो अलग से एक क्रॉप फैक्टर उसमें डाल देते हैं। लेकिन इस कैमरे में कोई भी क्रॉप फैक्टर नहीं है, तो आपको पूरा का पूरा सेंसर यूज़ करने को मिलेगा, चाहे आप 4K में 60 फ्रेम पर सेकंड में वीडियो बनाओ। लेकिन जब आप 4K में 60 फ्रेम पर सेकंड में इसमें वीडियो शूट करते हो तो क्या आपको मालूम है कि जब आपके कैमरे का जो टाइमर है वो लगभग 32 मिनट पे पहुंचेगा तो कैमरा ओवरहीट हो जाएगा और अपने आप ये बंद हो जाएगा। तो मैंने इस कैमरे से वीडियो बनाई थी, मैंने सोचा यार मैंने इतना महंगा कैमरा लिया है तो मैं क्यों नहीं मैक्सिमम क्वालिटी में वीडियो बनाऊंगा। तो मैंने बनाई 4K में 50 फ्रेम पर सेकंड का ऑप्शन सेट करके। 50 फ्रेम पर सेकंड का मैंने इसलिए किया कि हर कैमरे के अंदर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, NTSC या PAL वाला, ठीक है। अगर आप अमेरिका में हैं तो आप PAL वाले ऑप्शन को यूज़ करो, जब आप उसको यूज़ करोगे तब आप 60 फ्रेम पर सेकंड में शूट कर सकते हो। मैं क्योंकि यूरोप में हूँ तो मैंने NTSC वाले ऑप्शन को चूज़ किया। अगर आप इंडिया में हैं तो भी आप NTSC वाले को चूज़ करें तो तब आपको 25 फ्रेम पर सेकंड और 50 फ्रेम पर सेकंड वाले ऑप्शन को चूज़ करने का मौका मिलेगा। तो मैंने जो मैक्सिमम क्वालिटी मेरे को कैमरा दिखा रहा था मैंने उसको चूज़ किया। तो जैसे ही 32 मिनट के आसपास पहुंचा कैमरा, OverHeating की वार्निंग आ गई और कैमरा अपने आप बंद हो गया। तो जो मैं वीडियो शूट कर रहा था वो मेरी वीडियो अधूरी रह गई। मुझे कम से कम पाँच सात आठ मिनट के आसपास मेरे को वेट करना पड़ा, उसके बाद ही मैं वीडियो रिकॉर्डिंग को कंटिन्यू कर पाया। तो उस दौरान जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था मेरा फ्लो टूट गया, मज़ा किरकिरा हो गया, क्योंकि कई बार जब आप चीज़ों के बारे में बोल रहे होते हैं, आप फ्लो में होते हैं, आपके दिमाग में काफ़ी सारे थॉट्स और आइडियाज़ होते हैं, फिर बीच में ब्रेक आ गया तो आप भूल जाते हैं उनको। इससे पहले भी जब कैनन ने R5 वाले कैमरे को लॉन्च किया था, जिसमें कि आप 8K में भी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते थे, तो उसके अंदर भी OverHeating के इशू आए थे।
तो गाइस अगर आप 4K में वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं इस कैमरा से, वो भी 50 या 60 फ्रेम पर सेकंड में, तो लगभग आधे घंटे के आसपास ही आप रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। उसके बाद आपका कैमरा ओवरहीट करेगा और बंद हो जाएगा। अगर आपको लंबी वीडियो शूट करनी है तो तब मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जो फ्रेम है उसको थोड़ा से कम कर दो। आप 4K में शूट करो लेकिन 25 फ्रेम पर सेकंड या फिर 30 फ्रेम पर सेकंड में आप शूट करो, तो उससे जो आपकी ओवर हीटिंग है वो थोड़ी देर में होगी, लेकिन मुझे लगता है कि लगभग एक घंटे की वीडियो रिकॉर्डिंग आप निकाल पाएंगे इस कैमरा से, उस केस में अगर आप फ्रेम पर सेकंड को हाफ कर देते हो। तो मैं थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड तो हूँ यार, क्योंकि मैंने एक्सपेक्ट किया था कि इस कैमरे से मैं डेढ़ घंटा या इवन दो घंटे की भी रिकॉर्डिंग करूँगा अगर, तो भी ये कैमरा ओवरहीट नहीं होना चाहिए। तो अगर आप देखो जो लोग पॉडकास्ट वगैरह अपने रिकॉर्ड करते हैं तो उनके जो पॉडकास्ट में वीडियो रिकॉर्डिंग की आप क्वालिटी देखना, वो 4K में रिकॉर्ड नहीं करते, वो फुल एचडी में रिकॉर्ड करते हैं। अगर वो 4K में उसको रिकॉर्ड करेंगे, क्योंकि कई बार आपका पॉडकास्ट एक घंटा, डेढ़ घंटा या दो घंटे तक का भी चल जाता है, एक तो उनको मेमोरी कार्ड बहुत बड़ा चाहिए होगा और उनका कैमरा डेफिनेटली ओवरहीट करके बंद हो जाएगा और वो इंटरव्यू बीच में रुक जाएगा, फ्लो टूट जाएगा। तो इसलिए गाइस 4K का अगर मज़ा लेना है आपको तो ये ओवर हीटिंग को तो यार हैंडल करना ही पड़ेगा। आप क्या करें यार, कैमरा तो ले लिया, इतना महंगा कैमरा लिया है, डिसअपॉइंटेड भी हूँ, लेकिन अब मैं कोशिश करूँगा कि इस कैमरे से अगर मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तो मैं आधे घंटे से कम की ही शूट करूँ, अगर मैं मैक्सिमम क्वालिटी में शूट कर रहा हूँ। अगर मुझे आधे घंटे से ऊपर की कोई वीडियो बनानी है तो तब मैं उसको 25 फ्रेम पर सेकंड या फिर 30 फ्रेम पर सेकंड में शूट करूँगा 4K video को। तो ये था मेरा एक bad experience Canon R8 camera से। अगर आपके पास भी ये कैमरा है तो आप भी नीचे कमेंट करें और बताएं कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा है इस कैमरा से वीडियो मेकिंग में। वीडियो अच्छी लगी हो तो यार वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि ये इन्फॉर्मेशन सभी लोगों के पास पहुंचे। और चैनल को आपने subscribe नहीं किया अभी तक तो गाइस चैनल को भी प्लीज़ subscribe कर लेना और बेल आइकन को भी दबा देना।